आप सबने सुना भी होगा और जो सोशल मीडिया में भी चल रहा है, जिसमें हमारे दो पुलिस के जवान जो पुलिस स्टेशन लेह में तैनात थे उन पे रात में अटैक हुआ, उन पे असॉल्ट हुआ कुछ लोगों के द्वारा एंड जिसके कारण वो बुरी तरह ज़ख्मी हो गए। तो इंसिडेंट ऐसा था कि ट्वेंटी थर्ड जुलाई को, कल रात को, तकरीबन 12 से 1 बजे के बीच में E R S S one one two को एक कॉल आता है कि एक केसी रेस्टोरेंट जो कि चांगस्पा रोड पे है, वहाँ पे कुछ लड़के झगड़ा कर रहे हैं और काफ़ी वहाँ पे न्यूसेंस क्रिएट कर रहे हैं। तो जब ये पुलिस को खबर मिलती है तो क्योंकि ये पुलिस स्टेशन लेह की जुरिस्डिक्शन में आता है तो वहाँ से हमारे दो पुलिसकर्मी सीनियर ऑफिसर्स हैं, एक सब इंस्पेक्टर मोहम्मद जानी और हेड कांस्टेबल गुलाम रसूल, ये निकलते हैं स्पॉट के लिए। और जब ये स्पॉट पे पहुँचते हैं तो वो देखते हैं कि एक ग्रुप ऑफ boys वो असॉल्ट कर रहे थे, झगड़ा कर रहे थे एक बंदे के साथ जिनका नाम है जिगमत दोलजे, जो कि साबू के रहने वाले हैं, और उनको, उनके बीच में कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई और लड़ाई भी होने लग गई और वो दोनों उसको रोकने के लिए गए। जब वहाँ पे वो दोनों रोकने के लिए गए एंड वो जो लड़के थे, आठ दस लड़के, वो उनकी बात नहीं मान रहे थे, तो इन्होंने फ़ोन निकाल के रिकॉर्डिंग करना शुरू किया, जो कि एक स्टैंडर्ड एसओपी होता है पुलिस के लिए कि किसी भी इंसिडेंट को इमीडिएटली वीडियोग्राफी फोटोग्राफी करने के लिए। तो जब भी सब इंस्पेक्टर जानी ने मोबाइल निकाल के रिकॉर्डिंग करने की कोशिश की तो उनमें से एक लड़का है जिसका नाम है स्टेंजिन न्यांटक, उसने हमला कर दिया हेड कांस्टेबल गुलाम रसूल पे बहुत बुरी तरह एंड स्टिक्स का यूज़ किया गया, स्टोन्स का यूज़ किया गया उन लड़कों के द्वारा, जो जिसके कारण हमारे दोनों पुलिसकर्मी ज़ख्मी हो गए। जब ये फिर इंसिडेंट हो गया, फिर तुरंत ही पुलिस, जो दो हमारे पुलिस पर्सनल थे उनको हॉस्पिटल ले गया एंड मेडिकल एड दिया गया। जो सब इंस्पेक्टर जानी है उनके हाथ में चोट आई है और सर पे भी चोट आई है और इस वक्त वो एस एन एम हॉस्पिटल में अंडर ट्रीटमेंट है, बट उनकी कंडीशन ठीक है, ही is stable. जो हेड कांस्टेबल गुलाम रसूल है उनको चेहरे पे काफ़ी चोट आई है और इमीडिएटली रात में उनका सीटी स्कैन और जो बेस्ट मेडिकल फैसिलिटी थी वो प्रोवाइड की गई एस एन एम से। फाइनली एक कॉल लिया गया कि उनको रेफ़र करना बेटर है टर्शियरी हॉस्पिटल में, तो उनको अभी स्किम्स सौरा में रेफ़र किया गया है। और इन दोनों पुलिसकर्मियों को इनिशियल इलाज के लिए टेन टेन थाउजेंड रुपीज़ भी दिए गए हैं, इनके परिवारजनों को भी या इन, इनके अटेंडेंट के साथ, सो that जो भी इनिशियल मेडिकल एक्सपेंसेस होंगे वो कवर हो जाएंगे। तो फ़िलहाल हेड कांस्टेबल गुलाम रसूल भी स्टेबल है, बट चूँकि उनको फेस में चोट आई है तो उसके लिए उनको tertiary care hospital SKIMS Soura refer किया गया है।
जो अभी तक के इसमें एक्यूज्ड हमें आइडेंटिफाई हुए हैं, उनके नाम हैं Stenzin Nyangtak, son of Sonam Angduk, resident of Rumbak, और जो कि एट प्रेजेंट स्कालजांगलिंग में है। Tashi Angdu, son of Stenzin Tharwa, resident of Tegar, Nubra, but at present he is in Skampari. Stenzin Sangdup, son of Sonam Angdu, resident of Skidmang, at present Chubi. चौथे हैं Stenzin Chospel, son of Tsering Tundup, resident of Nang. इनको पुलिस ने अभी ले लिया है, he is in custody और पूछताछ जारी है। नेक्स्ट है Stenzin Otsal, son of Konchok Sangdup, resident of Basgo, at present Skalzangling. इनकी गाड़ी यूज़ हुई थी, इनका गाड़ी भी नंबर हमने पता कर लिया है, i10 silver colour की है, JK 10 A 1385, जिसमें ये रात में बैठ के आए थे और क्राइम करने के बाद ये चले गए। नंबर 6 में है Stenzin Tharduk, son of Sonam Dorje, resident of Khardung. इनको भी अभी PS Nubra में बुलाया गया है। ये इन्हीं के गैंग के एक मेंबर है और इनको ये नॉलेज था कि इन्होंने क्या काम किया है और ये कहाँ पे है। बाकी और दो एक्यूज्ड भी हमने आइडेंटिफाई किए हैं, Rinchen Spalzang, son of Sonam Tashi, resident of Stok, और Stenzin Spalbar, son of Stenzin Norbu, resident of Zanskar. ये भी इसी गैंग के मेंबर्स हैं। अभी तक हमने आठ नाम आइडेंटिफाई किए हैं जो एक ही ग्रुप को बिलोंग करते हैं। मैं ये बताना चाहूँगी कि हमने इस इंसिडेंट को बहुत ही सीरियसली लिया है और हमने FIR number 123 under section 147, 148, 336, 332, 353 and 307 IPC के अंडर इसको रजिस्टर किया है, जो कि एक बहुत हीनियस ऑफेंस है। और ये जो एक्यूज्ड हैं, जो अभी आइडेंटिफाई हमें हुए हैं, ये पहले भी केसेस में इन्वॉल्व रहे हैं। आपको अगर याद होगा, लास्ट ईयर भी इन्होंने एक करगिल टैक्सी ड्राइवर को भी मारा था और फिर ये फरार हुए थे और हमने इनको पकड़ के लाया था, हम ढूंढ के लाए थे। तो इस बार भी हमारी पूरी कोशिश जारी है कि हम इनको ढूंढ के लाएंगे और इनके अगेंस्ट सख्त से सख्त कार्रवाई हम करेंगे। सो मेरी यही अपील है लोगों से कि कोई भी इंफॉर्मेशन आपको इनके बारे में हो तो आप प्लीज़ पुलिस के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पता है और आप इनको शील्ड कर रहे हैं, सो ये भी एक कानूनन अपराध होगा और इसके अगेंस्ट जो कार्रवाई करनी होगी वो हमें मजबूरन करनी पड़ेगी। तो ये था मेरी तरफ से।